तो दोस्तों अगर हम बात करें foldable phone की, तो सबसे पहले मार्केट के अंदर हमें सैमसंग कंपनी की तरफ से foldable phone देखने को मिला है। उसके बाद से कई कंपनियां जो हैं अपना foldable phone मार्केट के अंदर लॉन्च करना चाहती हैं और यही नहीं, कई कंपनियां तो हैं जो अभी इस प्रोजेक्ट पे काम कर रही हैं, यानी कि अपने foldable phone पे काम कर रही हैं और बहुत ही जल्दी इनका foldable phone जो है हमें मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। बट इन सभी को पीछे छोड़ते हुए Xiaomi company जो उन्होंने बाजी मार ली और इन्होंने अपना first Xiaomi Mi Mix mobile जो है, जो कि ये foldable phone है, उसको फाइनली इन्होंने लॉन्च कर दिया है। सो हे गाइस, मेरा नाम है आप देख रहे हैं Gyan4all। आज के वीडियो में आपको इसी के बारे में बताऊंगा, इसके प्राइस, इसके स्पेसिफिकेशन और हम थोड़ा इसके ओवरव्यू पे भी नजर डालेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और टेक वीडियो के लिए। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So let's start. तो फाइनली Xiaomi ने अपना Mi Mix Fold phone जो उसको लॉन्च कर दिया है और इस Xiaomi की तरफ से इनका पहला ऐसा फ़ोन है जो कि foldable phone है। तो चलिए हम बात करते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले की, यानी जो इसकी इंटरनल डिस्प्ले होती है उसकी, यानी कि जब आप फ़ोन को ओपन करते हो तब तो उसकी जो इंटरनल डिस्प्ले हमें देखने को मिलती है उसका जो साइज है वो है एट इंच की, ये हमें डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसको अगर हम पिक्सल्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो twenty four eighty by eighteen sixty pixel इसके अंदर हमें देखने को मिलती है। वहीं पे अगर हम बात करें इस फ़ोन के आउटर डिस्प्ले की, यानी कि जब फ़ोन को आप फोल्ड कर देते हो तो जो बाहर की डिस्प्ले होती है उसकी, तो वो हमें 6.5 इंच की ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है इसके अंदर, जिसको अगर हम पिक्सल्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो 2520 बाय 840 पिक्सल्स ये हमें देखने को मिलता है, जिसका जो रिफ्रेश रेट है वो 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ ये डिस्प्ले हमें देखने को मिलती है इसके अंदर। चलिए वहीं पे बात करते हैं इस फ़ोन के अंदर हम स्पीकर वगैरह की। तो इस फ़ोन के अंदर आपको फोर स्पीकर देखने को मिलेंगे, दो बॉटम साइड और दो टॉप साइड, यानी कि जो बॉटम और टॉप साइड होता है उसके कॉर्नर पे आपको इसके अंदर चार स्पीकर देखने को मिलेंगे। और इसका जो स्पीकर है वो डॉल्बी हरमन ऑडियो है, यानी कि इसके अंदर आपको जो साउंड क्वालिटी का एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। यहीं पे अगर हम बात करें इस फ़ोन के फोल्डिंग टेस्ट की, तो Xiaomi company का कहना है कि इस फ़ोन को हमने बिलियंस बार ओपन क्लोज ओपन क्लोज किया है, यानी कि इसके अंदर हमें ऐसा कोई भी इशू देखने को नहीं मिला है। जब हम इसको टेस्ट कर रहे थे तो इसके अंदर हमें कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। आप चाहे फ़ोन को कितनी बार भी फोल्ड करो, चाहे कितनी बार भी ओपन करो, ये चीज़। वहीं पे अगर हम बात करें इस फ़ोन के अंदर प्रोसेसर की, तो इस फ़ोन के अंदर आपको लेटेस्ट क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के अंदर हम बैटरी और चार्जर की। तो इस फ़ोन के अंदर आपको 5020 एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जो कि सड़सठ वोल्ट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। अब बात करते हैं इस फोन के अंदर हम कैमरे के, यानी जो इसका रियर कैमरा होता है उसकी। तो इस फोन के अंदर हमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि जो इसका प्राइमरी कैमरा है वो हमें 108 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और जो सेकंड कैमरा जो कि अल्ट्रा वाइड है वो हमें 13 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। जो इसका थर्ड कैमरा है वो लिक्विड लेंस के साथ आता है, जो कि 8 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, जैसे कि इसके अंदर आपको थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम देखने को मिलता है और उसी के साथ साथ इस कैमरे के अंदर आपको एक ऐसी टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है जो कि सी वन I S P है, जिसकी मदद से आप अगर फोटोज़ वगैरह लेते हो तो काफ़ी फास्ट फोकस कर सकते हो और उसी के साथ साथ आपको वाइट बैलेंस और हाई डायनेमिक रेंज देखने को मिलती है इसके अंदर। यानी कि अगर आप फोटो वीडियो करना चाहते हो इसके अंदर फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी, तो आप काफ़ी अच्छी तरीके से कर सकते हो इस फ़ोन की मदद से। इस फ़ोन के अंदर हमें एक ट्रेडिशनल डेस्कटॉप मोड भी देखने को मिलता है जो कि एंड्रॉयड यूआई पे बेस्ड है, जिसको अगर आप अपने फ़ोन को डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट करते हो तो आप छोटे-मोटे काम जो है डेस्कटॉप के वो अपने फ़ोन के ऊपर ही कर सकते हो। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के हम प्राइस की कि इसके अंदर हमें क्या प्राइस देखने को मिलती है। तो इस फ़ोन के अंदर आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं और तीनों वेरिएंट की प्राइस जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है, क्योंकि ये फ़ोन जो है अभी चाइना के अंदर लॉन्च हुआ है तो इसकी जो तीनों वेरिएंट है उसके अलग-अलग प्राइस है। तो अगर मैं बात करूं इसके बेस वेरिएंट की, यानी जो इसकी बारह जी बी रैम प्लस दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज है उसके प्राइस की, तो वो हमें एक लाख ग्यारह हज़ार का देखने को मिलता है। और उसी के बाद अगर मैं बात करूं इसके दूसरे वेरिएंट की जो कि बारह जी बी रैम प्लस पाँच सौ बारह जी बी इंटरनल स्टोरेज है उसकी प्राइस की, तो वो हमें एक लाख अट्ठारह हज़ार रुपये का देखने को मिलता है। वहीं पे अगर मैं बात करूं इसके अंदर तीसरे वेरिएंट की, यानी जो टॉप वेरिएंट है उसकी, तो सोलह जी बी रैम प्लस पाँच सौ बारह जी बी इंटरनल स्टोरेज वो फ़ोन हमें एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये का देखने को मिलता है। ये फ़ोन जो अभी सिर्फ चाइना के अंदर लॉन्च हुआ है, तो जो वहाँ का युआन होता है उसको अगर कन्वर्ट करते हैं हम यहाँ इंडियन रुपीज़ में, तो ये सारी जो प्राइस मैंने आपको बताई है ये आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि ये फ़ोन जो है इंडिया के अंदर कब तक लॉन्च होगा, तो अभी इसकी कोई भी डिटेल सामने निकल के नहीं आई है कि ये फ़ोन जो है इंडिया के अंदर कब तक लॉन्च हो सकता है। बट ये फ़ोन जो है चाइना के अंदर लॉन्च हो चुका है, तो इसका मतलब ये है कि कुछ टाइम बाद हमें एक दो महीने या तीन चार महीने बाद ये इंडिया के अंदर भी लॉन्च देखने को मिल सकता है, क्योंकि xiaomi कंपनी जो अपने छोटे से छोटे फ़ोन को इंडिया के अंदर लॉन्च करती है और कम प्राइस के अंदर ही हमें काफ़ी अच्छे फीचर्स और काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशन देती है, तो जाहिर सी बात है कि xiaomi क्यों नहीं चाहेगी कि उनका जो फोल्डेबल फ़ोन है वो इंडिया के अंदर लॉन्च हो, क्योंकि हर एक कंपनी अपना फोल्डेबल फ़ोन जो है इंडिया के अंदर लॉन्च करने वाली है। तो वैसे आपको क्या लगता है कि xiaomi कंपनी इस फ़ोन को इंडिया के अंदर कब तक लॉन्च कर सकती है, करेगी भी या भी नहीं भी करेगी? आपको जो भी लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ मेरी तरफ से दी जानकारी आप लोगों को पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि रोजाना इस चैनल पर आपको ऐसी कमाल की टेक वीडियो देखने को मिलती रहेगी। अगर आपका कोई सवाल है, आपका कोई सुझाव है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you and good bye.